एक्सरसाइज 3.2 का क्वेश्चन नंबर टू लेके मैं आ गया हूँ। इसमें कह रहा है जो find out whether the following linear equation intersect at a point are parallel और कोइंसिडेंट। मतलब इसमें ये कहना है इसमें देखो दो इक्वेशन दिया हुआ है, इन दोनों इक्वेशन को देख करके ये बताओ ये जो इक्वेशन है ये इंटरसेक्टिंग लाइन है, पैरेलल लाइन है या कोइंसिडेंट लाइन है, जो मैंने आपको ऑलरेडी पहले इंट्रोडक्शन वाले वीडियो में मैंने बता दिया था, जिसको हम कैसे पता करेंगे। इसके लिए मैं इसमें देखो, इसमें हिंदी में मैंने लिख दिया, हिंदी में से प्रतिच्छेद रेखा, समांतर या फिर संपाती रेखा कहते हैं, ठीक है। प्रतिच्छेद रेखा हम यहाँ इंटरसेक्टिंग लाइन को कहते हैं। मैंने यहाँ पर कंडीशन लिख दिया है, आप लोग इसको अच्छे से देख लेना। यहाँ पर मैंने कंडीशन लिख लिया है, A one by A two is not equal to B one by B two. इसमें वन सॉल्यूशन होता है, जिसका मतलब होता है एक ही हल है। इस, इसका यू अभी यूज़ नहीं है, अभी आपको सिर्फ इसका यूज़ है बीच वाले का। तो अगर ये कंडीशन फॉलो करेगा तो हम बोलेंगे ये इंटरसेक्टिंग लाइन है, यानी कि प्रतिच्छेद रेखा है, ठीक है। अभी सिर्फ इतना देखते हैं। सेकेंड में देखो, अगर ये कंडीशन को अगर फॉलो कर जाएगा तो हम बोलेंगे कोइंसिडेंट लाइन है, जिसे हम संपाती रेखा कहते हैं, ठीक है। और थर्ड है, अगर ये कंडीशन को फॉलो करेगा तो हम बोलेंगे ये एक पैरेलल लाइन है, जिसे हम समांतर रेखा कहते हैं, ठीक है। तो इस वाले क्वेश्चन में हमें यही तीनों कंडीशन को देखना है और बताना है जो कौन सा प्रतिच्छेद रेखा है, कौन सा समांतर रेखा है या फिर कौन सा संपाती रेखा है। मतलब, ए, मतलब इंटरसेक्टिंग लाइन, कोइंसिडेंट लाइन या फिर पैरेलल लाइन, ये बताना है। तो गाइस इसको करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले मैं क्या करूंगा, इसमें A one B one C one का वैल्यू पुट कर लूंगा। देखो तो ए वन इक्वल क्या हो जाएगा, ये फाइव, ठीक है। बी वन इक्वल क्या हो जाएगा, फोर, नहीं फोर नहीं माइनस फोर, ठीक है। और सी वन इक्वल क्या हो जाएगा, एट, ठीक है। इतना आपको समझ में आ रहा होगा। फिर ए टू इक्वल क्या हो जाएगा, दूसरा इक्वेशन देखो सेवन, ठीक है। बी टू इक्वल क्या हो जाएगा, सिक्स, और सी टू इक्वल क्या हो जाएगा, माइनस नाइन। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, इसमें A one by A two equal to B one by B two मैं चेक कर लेता हूँ। अगर ये कंडीशन मेरा फॉलो कर जाएगा तो फिर मैं अगला स्टेप भी करूँगा। तो पहले इसको देखता हूँ। तो ए वन का वैल्यू है फाइव बाय में seven equal to B one का वैल्यू है माइनस फोर और बाय में सिक्स। तो ये दोनों तो कैंसिल हो रहा है, टू टू ज़ा फोर और टू थ्री ज़ा सिक्स। तो यहाँ से हमारा आ गया क्या, ये पूरा लिखो, five by seven equal minus two by three. तो गाइस ये आपको देखने से लग रहा है जी ये दोनों जो कंडीशन है ये क्या है, ये इक्वल नहीं है, तो यानी कि ये इक्वल नहीं हुआ, is not equal to is not equal to. तो गाइस आपने ये कंडीशन अभी भी पढ़ा है, यहाँ देखो यहाँ पर ये कंडीशन अभी आपने मैंने आपको बताया है, अगर ऐसा कंडीशन होता है तो इसे हम इंटरसेक्टिंग लाइन कहते हैं, यानी कि प्रतिच्छेद रेखा, ठीक है। तो आंसर हमारा यहाँ पर सॉल्व हो गया। तो हम कहेंगे क्या ये एक कौन सा लाइन है, इंटरसेक्टिंग लाइन है, इंटरसेक्टिंग लाइन, ठीक है, यानी कि प्रतिच्छेद रेखा, प्रतिच्छेद रेखा। ठीक है गाइज, तो ऐसे ही इसके और दो पार्ट्स है, वो दोनों पार्ट्स ऐसे ही सेम बनेगा। तो आप इसी तरीके से उन दोनों क्वेश्चंस को भी करना। ठीक है, अगर कोई डाउट होगा तो आप मेरे से पूछना। ये फर्स्ट पार्ट है, दो पार्ट्स और है जो आप होमवर्क में करोगे। ठीक है गाइज, तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।